Hello welcome friends. So आज के वीडियोस में हम लोग बात करेंगे ibm के ऑनलाइन Assessment के बारे में। सो, जैसा दोस्तों आपको पता है ibm ने ऑनलाइन Assessment का लिंक सेंड करना स्टार्ट कर दिया है और ibm के Assessment स्टार्ट हो चुके हैं। सो, जैसा कि बहुत सारे स्टूडेंट का ऑनलाइन Assessment जो है ibm का वो कल होने वाला है। सो, दोस्तों एक वीडियोज़ आज शॉर्ट वीडियोज़ मैंने बनाया है इसके लिए, जिसमें मैं आपको बेसिक ऑनलाइन Assessment जो कोडिंग क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं मैं उसे आपको दिखाने वाला हूँ। फ्रेंड आपको बताने वाला हूँ आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं ऑनलाइन Assessment के बारे में। सो, दोस्तों कि जैसा कि आपको पता है ibm जो ऑनलाइन Assessment लेती है उसमें coding questions, basic coding questions पूछते हैं। Basic coding questions related to array, related to strings. So इस वीडियोस में मैं आपको वो बेसिक क्वेश्चंस भी दिखाऊंगा, then उसके बाद हम लोग कंटिन्यू बात करेंगे। आपको वो कोडिंग क्वेश्चंस जो दिखाऊंगा जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं इससे पहले ibm के Assessment में। सो फ्रेंड्स इससे पहले कि मैं आगे आपको स्टार्ट करके वो क्वेश्चंस वगैरह दिखाऊं, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक इस channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको वो सारे क्वेश्चंस दिखा देता हूँ। सो, आप देखोगे यहाँ पे आपके स्क्रीन पे एक क्वेश्चंस दिख रहा होगा, बेसिक सा क्वेश्चंस है। इस क्वेश्चन में आप देखोगे एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट दिया हुआ है। सो, मैंने आपको इससे पहले जस्ट बताया है कि आपको जो कोडिंग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो बेसिकली एरे से रिलेटेड होंगे या फिर स्ट्रिंग से रिलेटेड होंगे। सो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि ये सक्सेसफुली क्लियर हो जाए, इवन सिर्फ ibm ही नहीं, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव क्वेश्चंस और कोडिंग असेसमेंट्स में आपको इसी सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। क्वेश्चन आपको एरे से, स्ट्रिंग के बेसिक अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इजीली इसे सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए इस क्वेश्चंस को पहले देखते हैं कि ये क्वेश्चन आखिर है क्या। सो, आप देखोगे इस क्वेश्चन में कह रहा है कि we can assign a value to each character in a word. So ये इसका प्रॉब्लम स्टेटमेंट ऊपर दिया होता है, इसका बाकी ये डिफिनेशन है। Word based on their position in the alphabet. So suppose कोई आपको स्ट्रिंग मिली है, नंबर ऑफ कैरेक्टर होंगे उसमें, उसमें हर एक कैरेक्टर के बेस पे आपको एक सीरियल नंबर असाइन करना है। जैसे आप देखोगे एक ए को आपको वन से रिप्लेस करना है, बी को टू से, सी को थ्री से एंड एंड ऑल, जेड को ट्वेंटी सिक्स से। ये क्या कह रहा है, a balance word is one where the sum of value on the left hand side of the word equals to the sum of value of the right hand side. So आप देखोगे write a function that returns integer one if the word is balanced and return zero if not, return minus one if the word has an odd number of the letter. अब देखोगे ये क्या कह रहा है, एग्जाम्पल के लिए दिया हुआ है। जब एज ए फर्स्ट एग्जाम्पल आप देखोगे कि एक स्ट्रिंग दी हुई है Z I P S. So ये ये आपको क्या करना है, एक फंक्शन डिज़ाइन करना है, एक फंक्शन लिखना है, जो फंक्शन को ये स्ट्रिंग पास करेंगे और ये क्या रिटर्न करेगा, वन माइनस वन या जीरो रिटर्न करेगा। तो आप देखोगे वन कब रिटर्न करेगा, अगर वो फंक्शन, अगर वो वर्ड बैलेंस्ड है तो वन रिटर्न करेगा। बैलेंस्ड कब होगा, तो बैलेंस्ड बताया हुआ है कि उस स्ट्रिंग का लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों कैरेक्टर के न्यूमेरिक वैल्यूज़ का सम अगर बराबर है तो वो बैलेंस्ड है, इसका मतलब वन रिटर्न करना है। इल्स बाकी केस में आपको अगर नहीं है तो ज़ीरो, नहीं है तो ज़ीरो और माइनस वन रिटर्न करना है अगर आपको कैरेक्टर जो टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर वो ऑड हैं यानी इवन नहीं है। तो आप एग्जांपल देखोगे ये जेड आई पी एस है। जेड आई पी एस को अगर आप टू पार्ट में डिवाइड करोगे इस स्ट्रिंग को तो पहला पार्ट होता है जेड आई, दूसरा होता है पी एस। तो अगर हम जेड और आई, जेड आई पी एस इन चारों कैरेक्टर को अगर न्यूमेरिक वैल्यू असाइन करेंगे तो जेड का नंबर होगा 26, आई का नंबर 9। इसी तरह दोनों का आप देखोगे तो क्या होता है, जेड आई का 26 प्लस 9 एंड पी एस का P sixteen and nine S nineteen, तो दोनों आप देखोगे 35 35 होता है। तो इसलिए ये क्या होगा, ये बैलेंस्ड स्ट्रिंग होगा और ये इस केस में आपको 1 रिटर्न करना है, आपको फंक्शन ऐसा लिखना है। सेम उसी तरह दूसरा क्वेश्चन, दूसरा एग्जाम्पल देखोगे, इसमें ब्रे लिखा हुआ है। ब्रे क्या है, अनबैलेंस्ड है। बी और आर का जो वैल्यू होगा 18 प्लस 2 और ए और वाई का वैल्यू होगा 25 प्लस 1, जो कि बैलेंस्ड नहीं है। इसी तरह तीसरा एग्जाम्पल देखोगे एराइज, एराइज अनबैलेंस्ड है डायरेक्टली, कि क्यों है, आप देखोगे एराइज में क्या है, ये even odd, odd number of character है, इसलिए ये माइनस वन रिटर्न किया। तो ये बेसिक क्वेश्चन है जो स्ट्रिंग से रिलेटेड हैं, आप इसे इजीली सॉल्व कर सकते हो अगर आपको एरे और स्ट्रिंग पे अच्छी पकड़ है। दूसरे क्वेश्चंस की तरफ अगर हम देखेंगे तो दूसरा क्वेश्चंस भी आपको ये दिखेगा, ये भी इजी क्वेश्चंस में से ही। आप देखोगे क्या कि इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है इसमें create a function that takes a list of unsorted number, size the number of element in the list and k. It means that आपको एक फंक्शन राइट करना बनाना है जिसमें तीन पैरामीटर्स होंगे। पहला पैरामीटर्स आपको होगा वो जो असल में फंक्शन होगी वो नंबर लेगी, आपको वो लिस्ट ऑफ वैल्यूज लेगी जो कि अनसॉर्टेड होगा। ये सारे दिए हुए हैं, है ना। अब देखोगे क्या करना है, you should return the number of unique triple triplets whose sum is equals to k. So आपको ऐसा फंक्शन लिखना है जो इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट को क्लेरिफाई करेगा। अब इसका एग्जाम्पल देखोगे और इसका टेस्ट केसेस देखोगे तो सिंपल एग्जाम्पल में क्या है, बस जो बताया कि तीन पैरामीटर्स लेंगे फंक्शन। पहला पैरामीटर साइज 6, दूसरा parameter array with the size 6 element and तीसरा पैरामीटर के द वैल्यू। सो आपको क्या करना है, इस केस में देखोगे फंक्शन क्या रिटर्न कर रहा है, 2। तो ये 2 क्यों रिटर्न कर रहा है, एक्सप्लेनेशन में हम देखते हैं। सो आप देखोगे as we found 2 unique triplets that equals to 11, it means कि इस लिस्ट में आप देखोगे दो ऐसा ट्रिपलेट मिला है, ऐसी ट्रिपल वैल्यू मिली है, तीन वैल्यू मिली है, कॉम्बिनेशन ऑफ 3 वैल्यूज, ये ऐसा दो बार मिला है जिसका सम 11 होता है। आप देखोगे दैट इज 0 2 9, 0 2 एंड 9, ये तीनों ऐसा ट्रिपलेट है, ट्रिपलेट मतलब ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ 3 नंबर है जिसकी सम क्या होती है, 11 होती है, ये के होती है। इसी तरह आप देखोगे अगला होता है 2 6 3, 2 6 3, ये तीनों ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ 3 कैरेक्टर है, 3 नंबर है जिसका सम क्या होता है, 11 होता है। तो ऐसे ओनली दो पेयर बनते हैं, दो बनते हैं, कॉम्बिनेशन बनते हैं तीन तीन कैरेक्टर के, इसलिए ये फंक्शन 2 रिटर्न कर रहा है। तो ऐसे बेसिक से क्वेश्चंस आपको रहेंगे एरे और स्ट्रिंग से रिलेटेड फ्रेंड। सो आप ऑल द बेस्ट आपके Assessment के लिए। आप Assessment दो, उसके बाद आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हो कि कैसा Assessment रहा। और वीडियोस आपको अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो आप ज़रूर हमें सब्सक्राइब कर दीजिएगा इस channel को, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपकी जो भी क्वेरीज आप कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.